राजधानी दिल्ली समेत देश के कई अनराज्यों में आई फ्लू का कहर देखने को मिल रहा है बतादे कि इसे पिंक आई इंफेक्शन या कंजक्टिव आइटेस भी कहा जाता है अगर हम आई फ्लू के लक्षनों की बात करें तो इस संक्रमन से मरीज की आखें बहुत लाल हो जाती है साथी आखों में सूजन और आखों से लगातार पानी और गंदगी बाहर निकलती रहती है आखों में जलन, चुबन और दर्द भी होता है बतादे की संक्रमन कम से कम एक हफते तक रहता है अब जिस तरह से आई फ्लू के केसे सामने आ रहे हैं तो जाहिर सी बात है कि लोगों में उसका डर भी देखने को मिल रहा है ऐसे में आपने भी देखा होगा कि बहुत से लोग आई फ्लू से बचाफ के लिए आई ड्रॉप्स और दवाई लेना शुरू कर रहे हैं लेकिन आज हम आपको कुछ ऐसे घरेलू उपायों के बारे में बताने वाले हैं जिसकी मदद से आप आसानी से इस समस्या से निजात पास सकते हैं हम आपको बताएंगे कुछ ऐसी चीज़े जिनका सेवन आपकी सिर्फ आखे ही नहीं बलकि आपकी शरीर को भी स्वस्त करकने में मदद करेगा पहले बात करते हैं चिया सीड्स और अलसी के बारे में तो चिया सीड्स और अलसी के बीज में उमेगा 3 फैटी ऐसे भरपूर मात्रा में पाया जाता है सुभा के ब्रेकफास या फिर ड्रिंक्स में आप चिया और अलसी के बीजों को शामिल कर सकते हैं और ये सलाद और मिठाईयों में भी एक अच्छा टेस्ट जोडते हैं अगर आप आई फ्लू की समस्या से परिशान हैं तो रोजाना इसका सेवन जरूर करें इससे आपको आई फ्लू की लक्षनों को कम करने में मदद मिलेगी और जल्द ही आपकी ये समस्या दूर हो जाएगी इसके अलावा सैल्मन, माकेरल, ट्राउट और सर्डिन जैसी फाटी फिशेज में भी ओमेगा-3 फाटी एसेट पाया जाता है ऐसे में अगर आप फिश खाते हैं तो हफते में कम से कम दो बार इन मचलियों को अपनी डाइट में जरूर शामिल करिए इससे आपके ओमेगा-3 के सेवन में काफी विद्धी हो सकती है बता देगी फ्राइड फिश की जगा बेगड और भाप में बनाया गया फिश जाद हेल्दी होगा बता देगी गरिष्ट खाद्र परदाद ओमेगा-3 फाटी एसेट से समिध्ध होते हैं फॉटिफाइड अंडे, दूद और दही और अन्य टेस्टी फूड आइटम्स के माध्यम से ओमेगा-3 का सेवन बढ़ाएं क्योंकि डाइट में ओमेगा-3 एसेट को शामिल करना आखों के स्वस्त को बढ़ावा देने और आख के आने के लक्षनों से राहत पाने में मदद मिलती है तो अगर आपको लग रहा है कि आपको आई इंफेक्शन हुआ है तो इन चीजों का सेवन जरूर करें अब आपने भी सुना होगा कि अखरोट में भी ओमेगा-3 फाटी एसेट भरपूर मातरा में मिलता है ऐसे में आप नाश्ते में मुठी भर अखरोट खाएं या फिर अपने सलाद और दलिया में शामिल कर सकते हैं अखरोट खाने का सबसे अच्छा तरीका है अखरोट को रात भर पानी में भिगो के रखें और सुबह खाली पेट उसका सेवन करें इन सब चीजों से भी सबसे बहतरीन चीज जो आखों के लिए मानी जाती है वो होती है पत्तेदार सब्जियां याने की लीफी वेजटेबल्स पालक और केल जैसे पत्तेदार सब्जियों में अलकल लिनोलेक एसेड याने की ALA की काफी मातरा पाई जाती है जो एक प्रकार का omega 3 fatty acid ही है ऐसे में आप इन पॉष्टिक हरी सबजियों को अपने सालाद, स्मूदी और सबजी में शामिल कर सकते हैं और उसका सेवन कर सकते हैं ये सबजियां आपकी आखों के साथ-साथ आपकी शरीर के लिए भी काफी अच्छी मानी जाती है तो अगर आपको आई इंफेक्शन के लक्षन महसूस हो रहे हैं तो बताएगा इस चीजों का सेवन जरूर करें ये आपके और आपके परिवार को आई फ्लू से बचने में मदद करेगा साथ ही अगर जादा परिशानी महसूस हो रही है तो हमेशा सबसे पहले अपने डॉक्टर की ही सला ले अमारुजाला अब आपके टीवी पर भी अपने स्मार्टीवी पर यूट्यूब पर सर्च करें अमारुजाला चैनल सबस्क्राइब करें और देखें ताजा खबरें वो भी हडी क्वालिटी में और हाँ बैल आइकन दमाना ना भूलें ताकि हर खबर हो आपके गर आमारुजाला निश्पक्ष निर्भी निरंदर